था एक कवित्री का स्वयमवर आये थे उसमें एक से बढ़गर एक धुरंदर नहीं थी कोई बंदिश हैं क्योंकि ये था कवित्री का स्वयमवर आप तो जानते ही हैं रचनाकारों की नहीं होती कोई सीमा है उनके लिए तो सब कुछ होती है उनकी रचना है उस स्वयमवर में आए थे वेदों के विद्वान और आए थे कुछ वीर महान फिर क्या सब करने लगे अपना ग्यान बखान आया था उसमें एक सामान सा दिखने वाला इंसान पर वो भी था एक अच्छा श्रोता इसलिए वो भी नहीं था किसी से कम महान कवित्री ने कहा आप क्यों बैठें इतना चुप सुनाएंगे नहीं अपना कुछ कवित्री ने कहा आप क्यों बैठें इतना चुप सुनाएंगे नहीं अपना कुछ तब वे श्रोता बोला मैं हूँ एक अच्छा श्रोता सुन रहा था ध्यान से सब बोलने के लिए नहीं जादा कुछ पहले प्रीमी हूँ आपकी रचनाओं का आपकी कविताओं का उसके बाद इन रचनाओं की बिन व्याही मा का अब थी तो वह भी एक इस्तरी उपर से एक कवितरी फिर क्या? उठाई उसने माला बना लिया उसे वर और डाल दी वर माला कहा यू तो मिल जाते हैं एक से बढ़कर एक सुनाने वाले कहा यू तो मिल जाते हैं एक से बढ़कर एक सुनाने वाले बहुत ही कम मिलते हैं ध्यान से सुनने वाले thank you so much guys